State Bank of India ने अपने सभी कस्टमर्स के लिए अभी हाल ही में एक नई डिपॉजिट स्कीम को लॉन्च किया है और इसका नाम दिया गया है SBI Amrit Vrishti deposit scheme. तो चलिए आज की वीडियो में इसी स्कीम के बारे में बातें कर लेते हैं, जान लेते हैं आखिर क्या है SBI की ये नई डिपॉजिट स्कीम, कौन कौन से हमें फीचर्स मिल जाते हैं SBI की इस नई डिपॉजिट स्कीम में और आखिर कौन कौन से ऐसे व्यक्ति हैं जो इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं बिराज और आपका स्वागत है मेरे चैनल birajkibaatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। SBI Amrit Vrishti deposit scheme की अगर हम बातें करें तो SBI की ये जो नई Amrit Vrishti deposit scheme है ये एक term deposit scheme है। अब term deposit scheme का मतलब है इस स्कीम को अगर हम चाहें तो Fixed deposit के तौर पर भी खुलवा सकते हैं या फिर अगर हम चाहें तो इंटरेस्ट पे आउट यानी कि मंथली इनकम स्कीम के तौर पर भी खुलवा सकते हैं। अगर हम Fixed deposit के तौर पर खुलवाएंगे इस स्कीम को तो यहाँ पर जो भी पैसे हम इन्वेस्ट करेंगे इस स्कीम में तो उस पैसों पर जो भी इंटरेस्ट हमें मिलेगी तो Fixed deposit की तरह ही मैच्योरिटी के समय प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट को जोड़कर हमें दे दिया जाएगा। लेकिन अगर हम इसे मंथली पे आउट स्कीम के तौर पर खुलवाना चाहेंगे तो जो भी इंटरेस्ट एक्यूमुलेट होगी इस स्कीम में हर महीने, तो उस इंटरेस्ट को हर महीने हमारे सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अब ये जो SBI Amrit Vrishti deposit scheme है इसको सिर्फ हम एक ही tenure के लिए खुलवा सकते हैं और जो tenure रखा गया है वो रखा गया है 444 डेज यानी कि 444 दिनों की। interest rate रखी गई है for non senior citizen general public के लिए 7.25% और सीनियर सिटीजन के लिए 7.75%। सिर्फ एक ही tenure के लिए इस स्कीम को खुलवाया जा सकता है। अब इस tenure पर और इस interest rate के हिसाब से जो मैच्योरिटी की बातें करें, मैच्योरिटी अमाउंट की 1 लाख, 5 लाख, 10 लाख, 20 लाख या फिर 30 लाख रुपए पर, तो उसके बारे में हम बातें करेंगे इस वीडियो के आगे जाकर। अब ये जो हम SBI Amrit Vrishti deposit scheme है इसकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट रखी गई है एक हज़ार रुपये और मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की यहाँ पर कोई भी लिमिट नहीं रखी गई है। जितने रुपए चाहे हम उतने रुपए इस SBI Amrit Vrishti deposit scheme में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कहा इस स्कीम को हम दो तरह से खुलवा सकते हैं, Fixed deposit के तौर पर या फिर इंटरेस्ट पे आउट डिपॉजिट के तौर पर। तो यहाँ पर भी जो interest rate की कैलकुलेशन होगी वो अलग अलग तरह से होती है। अब अगर इस स्कीम में हम Fixed deposit के तौर पर इन्वेस्ट करते हैं तो जो इंटरेस्ट है वो एक्यूमुलेट होगी एवरी क्वार्टर। तो इंटरेस्ट की जो कैलकुलेशन है एवरी क्वार्टर इसे कंपाउंड कर दिया जाएगा। तो at the end of the tenure जो भी इंटरेस्ट अमाउंट हमें मिलेगी वो जो interest rate है उससे कुछ ज़्यादा ही मिलेगी। लेकिन अगर हम इसे as a interest pay out scheme जहां पर जो इंटरेस्ट अमाउंट है एवरी मंथ हमारे अकाउंट में क्रेडिट करवा देंगे तो उस सिनेरियो में जो भी इंटरेस्ट है वो कंपाउंडिंग नहीं होगी, क्योंकि जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो एवरी मंथ हमारे सेविंग अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो इंटरेस्ट में कंपाउंड होने का यहाँ पर कुछ भी जो चांस है वो नहीं बनता है। SBI Amrit Vrishti deposit scheme में हमें लोन की फैसिलिटी मिल जाती है और अगर हम टैक्सेशन की बातें करें तो इस स्कीम में हमें किसी भी तरह की टैक्स की रिबेट नहीं मिलती है।
जो भी इंटरेस्ट अमाउंट एक्यूमुलेट हो जाएगी उस इंटरेस्ट अमाउंट पर हमें टैक्स पे करना पड़ेगा अगर टैक्स लाइबिलिटी हमारी बन जाती है तो। प्री मेच्योर विड्रॉल की फैसिलिटी हमें मिल जाती है इस स्कीम में। टेन्योर के पूरे होने से पहले ही अगर हम चाहें तो इस स्कीम को तुड़वा सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें प्री मेच्योर विड्रॉल पेनल्टी पे करना पड़ेगा। पाँच लाख रुपए से नीचे अगर अमाउंट है तो पॉइंट फाइव जीरो परसेंट और पाँच लाख से अगर ऊपर अमाउंट है तो one percent as a premature withdrawal penalty हमें पे करना पड़ेगा। अब बातें कर लेते हैं SBI Amrit Vrishti deposit scheme की मैच्योरिटी वैल्यू के बारे में। तो चलिए एक चार्ट के थ्रू मैं आपको फटाफट दिखा देता हूं। अगर हम एक लाख रुपए, पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए, बीस लाख रुपए या फिर तीस लाख रुपए इन्वेस्ट करेंगे एज ए Fixed deposit के तौर पर इन्वेस्ट करेंगे तो हमारी कितनी मैच्योरिटी अमाउंट आ जाती है SBI Amrit Vrishti deposit scheme में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अगर हम एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो 7.25% के हिसाब से जनरल पब्लिक की जो मैच्योरिटी अमाउंट हो जाती है वो हो जाती है one lakh nine thousand one hundred seventy, जहां पर जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो आ जाती है nine thousand one hundred seventy rupees. तो वही सीनियर सिटीजन की इंटरेस्ट अमाउंट आ जाती है nine thousand eight hundred twenty six rupees. अब अगर पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो जो नॉर्मल सिटीजन है उनकी इंटरेस्ट अमाउंट आ जाती है forty five thousand eight hundred fifty four rupees, तो सीनियर सिटीजन की forty nine thousand one hundred thirty four rupees. दस लाख रुपए पर ninety one thousand seven hundred eight rupees और सीनियर सिटीजन की ninety eight thousand two hundred sixty nine rupees. बीस लाख रुपए पर one lakh eighty three thousand four hundred sixteen rupees आ जाती है फॉर नॉन सीनियर सिटीजन और सीनियर सिटीजन की आ जाती है one lakh ninety six thousand five hundred thirty nine rupees. और अगर हम तीस लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो two lakh seventy five thousand one hundred twenty four rupees हो जाती है इंटरेस्ट अमाउंट और सीनियर सिटीजन की हो जाती है two lakh ninety four thousand eight hundred eight rupees. तो अगर हम Fixed deposit के तौर पर इन्वेस्ट करते हैं SBI Amrit Vrishti deposit scheme में तो 10 लाख रुपए की अगर हम सीनियर सिटीजन की बातें करें तो करीब करीब जो इंटरेस्ट अमाउंट है वो नाइन्टी एट थाउजेंड रुपीज़ हो जाती है, नाइन्टी एट थाउजेंड से थोड़ी सी ज़्यादा ही हो जाती है। तो interest rate के हिसाब से जो मैच्योरिटी अमाउंट है वो भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है फॉर शॉर्ट टेन्योर के लिए सीनियर सिटीजन या फिर जनरल सिटीजन की भी अगर हम बातें करें। अब फटाफट देख लेते हैं अगर हम इसे पे आउट ऑप्शन के तौर पर खुलवाते हैं तो एवरी मंथ हमारी जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है उसके हिसाब से हमें कितने रुपए मिल जाएंगे इस स्कीम के तहत। तो अगर हम एक लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो एवरी मंथ पे आउट हमें मिलेगी छः सौ रुपये फॉर नॉन सीनियर सिटीजन और सीनियर सिटीजन को six hundred forty one rupees. पाँच लाख रुपए पर मिलेगी three thousand two rupees for non senior citizen और सीनियर सिटीजन को three thousand two hundred eight rupees. एक जो दस लाख रुपए है वहाँ पर एवरी मंथ मिलेगी six thousand five rupees non senior citizen को और सीनियर सिटीजन को six thousand four hundred seventeen rupees. बीस लाख रुपए पर twelve thousand eleven rupees non senior citizen को मिलेगी, सीनियर सिटीजन को twelve thousand eight hundred thirty four rupees मिलेगी और तीस लाख रुपए पर नॉन सीनियर सिटीजन को एटीन थाउजेंड सिक्सटीन रुपीज़ मिलेगी हर महीने और सीनियर सिटीजन को nineteen thousand two hundred fifty one rupees मिलेगी।
तो पे आउट स्कीम के तौर पर अगर हम इस स्कीम में इन्वेस्ट करते हैं तो 10 लाख रुपए पर सीनियर सिटीजन और नॉन सीनियर सिटीजन को दोनों को ही 6000 रुपये से ज़्यादा ही पैसे मिलेंगे हर महीने इस स्कीम में इन्वेस्टमेंट के तहत। तो मेनली यही है SBI की नई deposit scheme SBI Amrit Vrishti deposit scheme. आशा है इस वीडियो को देखकर आपको कुछ नया इन्फॉर्मेशन मिला होगा, और अगर मिला है तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि मेरे ऐसे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। अब चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.